जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel SK jobs Gyan में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पंजाब में जो पंजाब नेशनल बैंक के द्वारा पीएन या चपरासी की भर्तियां चल रही हैं, उसमें पटियाला और फतेहगढ़ साहिब डिस्ट्रिक्ट के लिए भर्ती जारी की गई है। तो दोस्तों, इसमें आपको टोटल 11 पोस्टें जारी की गई हैं और इसे प्लस टू पास वाले इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस फॉर्म की जो लास्ट डेट है वो 11 मार्च तक ही आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आप अपने फॉर्म को जल्द से जल्द अप्लाई करें। तो दोस्तों, आगे हम आपको वीडियो में इसका पूरा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बताएंगे और आप इसका जो एप्लीकेशन परफॉर्म है वो कैसे भेजोगे या सेंड करोगे उसके बारे में भी हम आगे आपको वीडियो में पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो को पूरी देखें ताकि आपको इसके बारे में पूरी जानकारी मिल सके। तो दोस्तों, अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल Sk Jobs Gyan को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी आने वाली सभी वैकेंसीज़ की डिटेल के बारे में आपको पता लगता रहे। तो दोस्तों, ये जो पोस्ट है ये पंजाब नेशनल बैंक के द्वारा जारी की गई है, जो कि आपका डिस्ट्रिक्ट है इसमें पटियाला और फतेहगढ़ साहिब के लिए ये भर्तियां जारी की गई हैं। तो दोस्तों, इसमें आपको टोटल 11 पोस्टें जारी की गई हैं। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो इसके लिए आपकी प्लस टू पास होनी चाहिए और आपको इंग्लिश पढ़ने और लिखने का पूरा ज्ञान होना चाहिए, तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके बाद बात करते हैं इसकी सैलरी की। तो इसमें जो आपकी सैलरी है वो चौदह हज़ार पाँच सौ से अट्ठाईस हज़ार एक सौ पैंतालीस रुपये तक रह सकती है। तो दोस्तों, इसके बाद बात करते हैं इसकी एज लिमिट की। तो इसमें जो आपकी एज लिमिट है वो 18 साल से लेकर 24 साल तक दी गई है, जो कि काउंट की जाएगी एक एक दो हज़ार बाईस तक। तो दोस्तों, इसके बाद बात करते हैं कि इसमें ऊपरी सीमा में आपको छूट क्या दी जाएगी। तो इसमें अनुसूचित जाति के उम्मीदवारों को 5 साल की छूट रहेगी और ओबीसी के उम्मीदवारों को 3 साल की छूट रहेगी और सैनिक उम्मीदवार के लिए 3 साल की छूट दी गई है। तो दोस्तों, इसके बाद इसमें और भी कई छूटें दी गई हैं, वो आप यहाँ से अच्छी तरह से चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके बाद बात करते हैं डिस्ट्रिक्ट वाइज इसमें आपको कितनी वैकेंसीज दी गई हैं। तो फतेहगढ़ साहिब में आपकी टोटल 3 पोस्टें हैं, जिसमें एससी की 2 पोस्टें हैं, ओबीसी की 1 पोस्ट दी गई है। इसके साथ ही पटियाला में टोटल 8 पोस्टें दी गई हैं, जिसमें एससी की 1 है, ओबीसी की 1 दी गई है और ईडब्ल्यूएस के लिए 1 पोस्ट दी गई है और जनरल के लिए 5 पोस्टें दी गई हैं। तो इसमें आपको टोटल 8 पोस्टें दी गई हैं। तो दोस्तों, इसके बाद बात करते हैं कि इसके साथ आप डॉक्यूमेंट कौन से लगाओगे। तो इसमें आपको जो है अपनी विधिक जो आपकी जन्म तिथि का प्रमाण पत्र है वो लगाना होगा, टेंथ प्लस टू की मार्कशीट की फ़ोटोकॉपी लगानी होगी, एस सी एस टी का जो आपका सर्टिफिकेट है वो साथ में लगाना पड़ेगा और आपका जो निवास का सबूत है या आपका निवास स्थान का जो भी आपके पास प्रमाण पत्र है वो आपने साथ में लगाना है। और इसके बाद आपका जो है पैन कार्ड, आधार कार्ड या फिर वोटर कार्ड में से आप एक प्रूफ इसके साथ लगा सकते हो।
तो दोस्तों इसके बाद आपको बात करते हैं कि आप जो इसका एप्लीकेशन परफॉर्म है वो कहाँ पर भेजोगे। तो इसके लिए आपको इसका एड्रेस भी दिया गया है, deputy deputy circle head HRD sanction Punjab National Bank sir circle दफ्तर पटियाला एससीओ एक सौ छियालीस पहली मंजिल सुधार टरसठ बिल्डिंग छोटी बगदरी पटियाला चौदह सत्तर जीरो एक पर आपने इसे ग्यारह मार्च से पहले पहले आपने इसे सेंड कर देना है। तो दोस्तों आप बात करते हैं कि आप इसका जो परफॉर्मा है वो कैसे तैयार करोगे। तो दोस्तों इसके लिए मैंने पिछली वीडियो में आपको हिंदी और इंग्लिश में दोनों में परफॉर्मे बताए हुए हैं। आप हिंदी में भी इसके लिए टाइप करवा सकते हैं या इंग्लिश में भी आप इसका परफॉर्मा तैयार कर सकते हैं। तो दोस्तों इसमें आपने यहाँ पर एक अपनी पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ लगानी है और यहाँ पर आपने अपना नाम, पिता, पति का नाम, जन्म मिति लिखनी है एक एक दो हज़ार बाईस तक। उसके बाद अगर आप आपकी विद्युत योग्यता क्या है वो लिखनी है। उसके बाद अंग्रेजी का पढ़ने और लिखने का ज्ञान है वो आपने यहाँ पर लिखना है। उसके बाद आपके अंक या प्रतिशत कितने हैं, परसेंट कितने हैं, टेंथ में भी लिखने हैं और प्लस टू में कितने हैं वो भी आपने अलग से लिखना है। तो दोस्तों इसके बाद अगर एक्स सर्विसमैन है तो वो आपने लिखना है। इसके बाद ई डब्ल्यू एस वाले हैं तो वो लिखना है। इसके बाद रोज़गार का जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपने लिखना है। उसके बाद स्थायी पता आएगा आपका। उसके बाद पत्र विहार का पता वो आपने लिखना है। उसके बाद डेमोस डोमोसाइल है जो उसके बारे में लिखना है। टेलीफोन नंबर या मोबाइल नंबर, उसके बाद मेल आईडी और इसके साथ अगर कोई और दस्तावेज़ है तो वो भी आप यहाँ पर लिख सकते हो। तो दोस्तों ये इसका एप्लीकेशन फॉर परफॉर्म है जो कि आपने तैयार करना है। तो दोस्तों अगर आपको इसमें समझ नहीं आता है तो हमने अपनी पिछली वीडियो में बताया हुआ है कि ये जो परफॉर्म है ये आप प्रॉपर कैसे तैयार करोगे, तो वो आप वहाँ से भी देख सकते हैं।
तो दोस्तों इसके रिगार्डिंग अगर आपकी कोई भी क्वारी है तो आप हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर हमसे इसके बारे में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें और हमारे चैनल Sk Jobs Gyan को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।